सरोकार।
अतीक के बेटे असद के एनकाउंटर के बाद जहां uttar pradesh police अपनी टी अपनी पीठ जो है थपथपा रही थी, सरकार अधिकारियों को शाबाशी दे रही थी और जिस दिन अतीक के बेटे असद को सुपुर्द खाक किया गया उसी रात अतीक अहमद और उसके भाई अशरफ की दिन दहाड़े गोली मारकर हत्या कर दी गई। इसके बाद से लगातार सोशल मीडिया पे इस बात की चर्चा जोरों शोरों पर है और उत्तर प्रदेश की राजनीति में एक नया मोड़ अब आते हुए देखा जा सकता है। कल रात से ही मुख्यमंत्री आवास पे लगातार बैठक हो रही थी और सुबह भी ये बैठक जारी है। प्रमुख सचिव गृह संजय प्रसाद एक एक पल की अपडेट जो है वो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के साथ साझा भी कर रहे हैं। लगातार उत्तर प्रदेश की सरकार बेहतर कानून व्यवस्था, लॉ एंड ऑर्डर की बात करती है, लेकिन इस तरीके की घटना के बाद से सभी विपक्षी पार्टियां जो हैं योगी सरकार को घेरे हुए खड़ी हैं। अखिलेश यादव से लेकर रामगोपाल यादव तक, मायावती से लेकर प्रियंका गांधी तक, सभी ने उत्तर प्रदेश की सरकार को इस मुद्दे पर जमकर घेरा है। हमारे साथ कुछ स्थानीय लोग हैं लखनऊ के, इस मुद्दे पर हम उनसे बातचीत करेंगे और उनसे जानना चाहेंगे कि वो अपना क्या रुख इस मुद्दे पे रखते हैं। सबसे पहले अपना नाम बताइए।
जयकरण कुमार।
जयकरण भाई, ये बताइए, जिस प्रकार से अतीक अहमद और अशरफ की हत्या कर दी गई, सरकार कहती है कि लॉ एंड ऑर्डर बहुत बढ़िया है उत्तर प्रदेश में, जीरो टॉलरेंस की नीति है, कानून व्यवस्था बनी हुई है, सुदृढ़ है, लेकिन इस तरह की घटना होती है और विपक्ष जो है सरकार को घेरने में जुट जाता है।
देखिए, ये जो हुआ है तो ये तो किसी को पता नहीं था कि ये अचानक ही हुआ है। वैसे तो योगी जी का जो भी है, उन्होंने अपनी तरफ से पूरा ही जीरो टॉलरेंस जो उन्होंने बता रखा था, क्राइम यहाँ हो नहीं रहे हैं और अपनी तरफ से बिल्कुल जो माफियागिरी में जो ज़्यादा वो कर रहे हैं उन्हीं के लिए खिलाफ में है और बाकी वैसे किसी नजायज़ में किसी के साथ नहीं है, ठीक है। और जो हुआ है वो तो उनको भी नहीं देख रेख में पता होगा कि कब कैसे क्या हुआ, अचानक जिसको भी पता नहीं किसकी मौत कब कहाँ कहाँ आ जाए। तो अचानक हुआ कि योगी सरकार ने अपना काम किया है, उन्होंने बिल्कुल अब उनको लंबित भी मतलब किया है, वो लोग पकड़े भी गए हैं, सिलेंडर भी हुआ है, तो वो आगे से कार्रवाई करेंगे अपनी जो भी है। और बाकी तो जो माफियागिरी उनके लड़के के बारे में थी जो है वो तो सही हुआ है। और भैया भागोगे तो दौड़ा दौड़ा के मारेंगे तो ही।
मतलब आप एनकाउंटर को सही बता रहे हैं?
हाँ बिल्कुल सही था, वो कहीं गलत नहीं था।
विपक्ष लगातार इस एनकाउंटर की बात करें तो सवाल उठा रहा है, विकास दुबे से लेकर असद के एनकाउंटर पे सवाल उठा रहा था।
वो तो सब देखिए, विकास दुबे को मारा गया वो भी हिंदू था, और जो मारे गए वो मुसलमान, कोई भाईचारा वाला कोई वो नहीं है। जो गलत है तो गलत है, ऐसा कुछ नहीं है कि मुस्लिम को टारगेट किया जा रहा है हिंदू को नहीं, हिंदू को भी टारगेट, उनको भी उज्जैन से पकड़ के लेके आए थे विकास दुबे को, तो यहाँ पे जाकर गाड़ी पलटी, भागे, जो भी है उन्होंने जो भी हुआ वो सबके सामने था। और ये भी जो भाग रहे थे इतने दिन से, ये तो सिलेंडर होते, ना ही कुछ होता, लेकिन सिलेंडर नहीं भागने के वो वैसे भी कुख्यात भैया थे, उन्होंने सरेआम मीडिया फ़ोटो सिटी फ़ोटो के उसमें आए भी थे, कैप्चर बंदूक चलाते हुए दिखे थे, तो ज़ाहिर बात है भैया तो इनकाउंटर हुआ तो बिल्कुल सही हुआ, उसमें कोई वो दो राय नहीं है।
जिस तरीके से तेईस घंटे तक पूछताछ हुई अतीक अहमद से 200 से ज़्यादा सवाल पूछे गए, आईएसआई का भी नेटवर्क जो है अतीक अहमद से जोड़ा गया, तमाम हथियार जो है विदेशों से आने की बात कही गई, तमाम हथियारों की बरामदी हुई और उसके बाद सुरक्षा सुरक्षा कर्मियों के बीच जो है उन दोनों का मर्डर होता हो जाता है, तो कहीं ना कहीं ये सुरक्षा में चूक का मामला नहीं लगता?
हाँ, ये चूक का मामला लगता है, लेकिन ये आगे से आगे चलते रहते हैं ना गुप्त चल इन लोग के जो क्राइम करते हैं उनके पास हथियार कहाँ से आते हैं, कौन देता है? आखिर हमारे यहाँ के कुछ जो नेता सम्मिलित होते हैं वही तो करते हैं ना, बीच में सपोर्ट मिलता है तभी तो, नहीं तो पहली बार में ना पकड़ा जाए। पहली बार में अगर गलती करोगे तो पहली बार में थाने में ही सब कुछ लिखा पड़ी, जब एफ I R दर्ज नहीं होगी। और काफ़ी भूमि कब्जाई वाली बातें हैं, कई वीडियो देखी हमने, काफ़ी उन्होंने कब्जाई करी, धमकी दे के अपने उसमें का केस भी चले, सब कुछ चले, लेकिन कोई नतीजा नहीं। तो अब तो जो हो रहा तो सामने है। बाकी तो
जनता इसलिए को इस इसको लेकर किस प्रकार से देखती है, क्योंकि कल से ही सोशल मीडिया पे अलग तरह की चीज़ें देखने को मिल गई है, कुछ लोग सेलिब्रेट भी कर रहे हैं इस चीज़ को, अच्छा बता रहे हैं कि जो है कुछ लोगों का ये कहना है कि अतीक अहमद और अशरफ को उसको कर्मों की सज़ा मिली है।
हाँ तो बिल्कुल सही है, उसमें कोई दो राय नहीं है। और वैसे भी वो सफ़ा की तरफ से था, कोई बड़ी ना सफ़ा की तरफ से आज तक नहीं हुआ। अब बीजेपी की तरफ से जब उन्होंने कार्रवाई करना शुरू किया तो ना उसे उमेश पाल को मारते ना कुछ होता, अभी तक तो आराम से ही चल रहा था सब। जब उमेश पाल को मारा, सरेआम गोलियां बम मारी गई हैं, तो फिर जाहिर बात है ना, भागने का तुर्क नहीं था, ये तो सिलेंडर कर देते, बात खत्म। जो हुआ बाकी सिलेंडर कर चुके हैं, तो उनका कोई दो राय नहीं है। वो बाकी योगी सरकार सबके लिए सख्त है, हमारे लिए क्या, हिंदू के लिए क्या, मुसलमान के लिए, जो गुनाह क्राइम करेगा उसके लिए वो सख्त है बस।
तब उत्तर प्रदेश की जनता योगी सरकार के साथ है।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, हम तो पूरे पूरे साथ में हैं, चाहे जैसे भी आ जाए। जय श्री राम।
तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि इस घटना के बाद से लगातार उत्तर प्रदेश में राजनीतिक उठापटल जो है जारी है, सियासी सरगर्मियां अब तेज हो गई हैं। जो तमाम विपक्षी पार्टियां हैं, जो बड़े नेता हैं, वो लगातार योगी सरकार पर हमलावर होते जा रहे हैं और लगातार उनकी कानून व्यवस्था को लेकर, जिस कानून व्यवस्था की बात योगी सरकार इतने बड़े दावे के साथ करती है, अधिकारियों की पीठ थपथपाती है, अपनी सरकार की पीठ थपथपाती है, उसी कानून व्यवस्था के ही तहत जो है अशरफ और अशरफ और अतीक को प्रयागराज के मेडिकल से ले जाया जा रहा था और मीडियाकर्मी से बातचीत के दौरान जो ही जो तीन हमलावर थे उन्होंने उन्होंने एक शूट आउट में दोनों को मार गिराया। इसके बाद लखनऊ की जनता जो है ये कह रही है कि वो उत्तर प्रदेश सरकार के साथ है। हमारे साथ कुछ और भी लोग हैं, हम उनसे बातचीत करेंगे, इस मुद्दे पर जानना चाहेंगे कि जो लखनऊ की जनता है क्या इस मुद्दे पर सोचती है, क्या अपना विचार रखती है। सतीश भाई, ये बताइए कि जिस प्रकार से अतीक और अशरफ की कल हत्या कर दी गई, तमाम विपक्षी पार्टियां जो हैं वो भारतीय जनता पार्टी पे हमलावर हैं, कह रहे हैं कि जिस तरीके से सुरक्षा सुरक्षा कर्मियों के बीच में सनसनीखेज वारदात को कुछ लोग अंजाम देते हैं तो उत्तर प्रदेश में कोई भी सुरक्षित नहीं है।
नहीं ऐसा नहीं है, अब जो गलत करेगा जैसे मतलब इन लोग के कुकर्म ऐसे थे, जो हुआ सही हुआ फ़िलहाल। और जो इनके लड़के का उनका भी भाई कुछ लेसन होगा गुंडागर्दी से, तभी उनके साथ में ऐसा हुआ है, वरना योगी सरकार इतनी कोई बेवकूफ़ नहीं ना जो ऐसे ही कदम उठाएगी। भाई हुआ है गलत, लेकिन सही हुआ है जो भी हुआ, योगी ने सही किया।
मतलब ये सर, सरकार के साथ जनता खड़ी है।
नहीं जय बिल्कुल जय श्री राम, सही अच्छे है, अच्छी बात है जो हुआ भाई, गलत लोगों के साथ में गलत होना चाहिए, सही है।
अरे बिल्कुल बिल्कुल सरकार के साथ बिल्कुल जनता खड़ी है। देखिए अतीक अहमद के
लेकिन हर चीज़ के लिए एक कानूनी प्रक्रिया है, न्यायालय है, उनका सहारा लेके सारी चीज़ें होती हैं। लेकिन जिस प्रकार से ये सनसनीखेज वारदात हुआ, तीन लोग पकड़े भी गए, तुरंत सरेंडर भी किया उन्होंने, तमाम तरह की चीज़ें देखी जा सकती हैं। और सभी विपक्षी पार्टियां जो है भारतीय जनता पार्टी पे हमलावर हो गई। आने वाले समय में निकाय चुनाव है, उसके बाद लोकसभा चुनाव है, तो क्या लगता है कितना फ़ायदा जो है भारतीय जनता पार्टी को मिलने वाला है इससे, या फिर कितना नुकसान होने वाला है?
नुकसान कुछ नहीं होगा सब।
अरे अब नुकसान का कोई बात नहीं है, लेकिन जो अब भाई सरकार तो अपना काम कर ही रही है, वो कोई जानबूझ के थोड़ी ना कुछ गलत किया है।
देखिए पहली बात एक बता दें,
ये गलत किया है तो भाई उसका भुगतना पड़ेगा, उसका मुआवजा तो भाई जो है तो गलत है तो गलत है, उसके आगे और कुछ नहीं, बस सही है, अच्छा है, सहयोगी सरकार के सहयोग में रहेंगे हम लोग।
देखिए ऐसा है
अच्छा, उत्तर प्रदेश में लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन क्या है? क्या बेहतर कानून व्यवस्था है?
बेहतर कानून व्यवस्था है, उसमें कोई कमी नहीं है, सही है।
जो माफिया मुक्त की सरकार बात कर रही थी कि माफिया मुक्त प्रदेश है, भय मुक्त, भय मुक्त, अपराध मुक्त, माफिया मुक्त की बात सरकार कर रही है, सब सरकार के जितने बड़े मंत्री लगातार इसका दावा कर रहे हैं, तो आपको क्या लगता है, जनता क्या सोच रही है कि क्या सचमुच भय मुक्त, अपराध मुक्त वातावरण है उत्तर प्रदेश में?
पहले से ज़्यादा सही हो गया। हाँ बिल्कुल।
देखिए इन लोगों के लिए तो ऐसी सरकार अच्छी है जो भाई अब इनकी वजह से देखा तो काफ़ी गुंडागर्दी कम है, और बहुत अच्छी बात है कि ये योगी ऐसा कर रहे हैं, उसमें कोई गलत चीज़ नहीं ना, बिल्कुल अच्छी बात है।
तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि लखनऊ की जो जनता है वो कह रही है कि उत्तर प्रदेश में भय मुक्त, अपराध मुक्त, माफिया मुक्त का वातावरण है और जो भी पिछले समय में जो भी घटनाएं हुई हैं वो अतीक अहमद की बात हो या अशरफ की बात हो या उनके बेटे असद की बात हो, कहीं ना कहीं उनको उनकी करनी का सज़ा जो है भुगतना पड़ रहा है। लखनऊ की जनता ये बेबाकी से अपने विचार इस मुद्दे पे रख रही है। हालांकि विपक्ष जो है लगातार सरकार पे हमला कर रहा है और असदुद्दीन ओवैसी ने साफ तौर पे कहा है कि ये इनकाउंटर की राजनीति जो है भारतीय जनता पार्टी करती है, मजहब की राजनीति करती है। तमाम बड़े नेता जो है, जो विपक्ष के नेता हैं, वो सरकार के दावों पर सवाल उठा रहे हैं। कल तक इनकाउंटर पे सवाल उठ रहा था और आज जो है लॉ एंड ऑर्डर की बात हो रही है, क्योंकि सुरक्षाकर्मी, तमाम सुरक्षाकर्मियों के बीच लगभग डेढ़ दर्जन सुरक्षाकर्मी यहाँ पे मौके पे मौजूद थे और तीन हमलावरों ने इस घटना को, इस वारदात को अंजाम दे दिया। और इस तरीके से आप देख सकते हैं कि लखनऊ की जनता जो है बेबाकी से अतीक और अशरफ के मुद्दे पे अपना रुख रख रही है, अपने विचार रख रही है। हमारे साथ कुछ और लोग भी हैं, उनसे जानेंगे। अ, सबसे पहले अपना नाम बताइए।
शिवम गुप्ता।
अ, शिवम, ये बताइए कि आप स्टूडेंट हैं, पढ़ते हैं?
जी।
क्या कोर्स है आपका?
अभी तो हम हाई स्कूल कर रहे हैं।
हाई स्कूल, अभी एग्जाम दिया।
जी।
तो जिस तरीके से आपने देखे होंगे पिछले कुछ समय में उत्तर प्रदेश में जो है सियासी सरगर्मियां जो है वो बढ़ती ही चली जा रही हैं और देखा गया है कि असद के एनकाउंटर के बाद जिस तरीके से अतीक और अशरफ का मर्डर हो गया, तो जो माफिया मुक्त की बात सरकार करती है, भय मुक्त वातावरण की बात करती है, कितना सही कहती है सरकार?
इतनी समय तो अपने यूपी में गुंडागर्दी तो बिल्कुल ना के बराबर हो रही है। जो अतीक अहमद ये थे, जैसे इनका इनकाउंटर का हुआ उस हिसाब से तो सही हुआ, जैसे इन्होंने सबको मारा था वैसे आज इनका हुआ है।
तो क्या जो अतीक और अशरफ के साथ हुआ है वो सही है? कुदरत का न्याय है ये?
वो तो ठीक उनके साथ हुआ, बट लेकिन इतनी पुलिस फोर्स के सामने हुआ, ऐसा क्यों हुआ?
सुरक्षाकर्मी कई सारे थे, तकरीबन डेढ़ दर्जन जो है सुरक्षाकर्मी थे। सत्रह सुरक्षाकर्मियों को सस्पेंड भी कर दिया गया। तीन हमलावर मिलके जो है इस वारदात को अंजाम लिए। तो सुरक्षा में चूक का मामला तो दिखता है।
नहीं, ये तो है, चूक तो हुई है। अगर इतने पुलिस वालों के सामने अगर अतीक अहमद को मार डाला तो आम आदमी अगर निकलेगा तो कोई भी आके गोली रोड पे मार सकता है। आम आदमी को कहीं भी चंद पैसों के लिए या ऐसे कुछ।
जी, मेरा सवाल यही है कि जिस तरीके से हाई प्रोफाइल ये अपराधी हैं और मामला जो है काफ़ी हाई प्रोफाइल था, इतने सुरक्षा कर्मियों के बीच इनको ले जाया जा रहा था, मेडिकल से आ रहे थे, जब ये सुरक्षित नहीं है तो आम जनता कैसे सुरक्षित रहेगी? तो जो भय मुक्त, माफिया मुक्त, अपराध मुक्त की बात सरकार कर रही है, विपक्ष लगातार जो है सरकार को घेर रहा है और लॉ एंड ऑर्डर पर घेर रहा है, कानून व्यवस्था पे घेर रहा है, जीरो टॉलरेंस की नीति पे घेर रहा है, तो कहीं ना कहीं सरकार भी इस मुद्दे पे फंस रही है।
अब सरकार तो फंसेगी क्योंकि इतने पुलिस कर्मियों के बीच उनका इनकाउंटर हो गया आखिर, इसीलिए तो क्यों हुआ इतनी पुलिस कर्मियों के बीच?
जनता क्या सोचती है? क्या
जनता तो ये भी पूछ रही है इनकाउंटर हुआ तो लेकिन सही हो, लेकिन इतने पुलिस कर्मियों के बीच हुआ तो आखिर ये कैसे हुआ?
नहीं मर्डर हुआ, एनकाउंटर नहीं मर्डर हुआ।
भाई मर्डर हुआ तो क्यों हुआ? इतनी पुलिस कर्मियों के बीच में अगर मर्डर हो जाएगा तो फिर ऐसे कैसे चलेगा? लेकिन जो इन्होंने जो आम लोगों के साथ पहले किया था आज उनके साथ भी वैसे ही हुआ, लेकिन पुलिस वालों के बीच में हुआ, बस इसी बात का वो था।
तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि लखनऊ की जनता कितनी जागरूक है, भय मुक्त, माफिया मुक्त, अपराध मुक्त वातावरण की बात तो स्वीकार कर रही है, साथ ही साथ यह भी कह रही है कि इतने सुरक्षा कर्मियों के बीच जब ये दो हाई प्रोफाइल अपराधी सुरक्षित नहीं है तो आम जनता की स्थिति का भी आप जायजा ले सकते हैं। तकरीबन डेढ़ दर्जन से ज़्यादा सुरक्षाकर्मी मौजूद थे, मीडियाकर्मी मौजूद थे, मीडियाकर्मी बाइट ले रहे थे। अतीक अहमद गुड्डू मुस्लिम के बारे में कुछ बता रहा था, तभी एक व्यक्ति आता है मीडियाकर्मी के भेष में और अतीक अहमद की कनपट्टी पे जो है बंदूक सटा के उसको शूट कर देता है। उसके बाद तकरीबन 10 सेकंड में ही 22 से ज़्यादा गोलियां चलती हैं और अतीक-अशरफ मौके पर ही ढेर हो जाते हैं। लगातार विपक्ष सरकार को घेर रहा है। अखिलेश यादव ने भी एक ट्वीट करते हुए कहा है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार जो है वो हर तरफ जो है वो घिरती चली जा रही है और जिस तरीके से सभी विपक्षी पार्टी एक होके, चाहे वो मायावती हो, पूर्व मुख्यमंत्री, बसपा सुप्रीमो मायावती ने साफ तौर पर कहा है कि उत्तर प्रदेश जो है उत्तम प्रदेश न बन के एनकाउंटर प्रदेश बनता ही चला जा रहा है। हमारे साथ कुछ और लोग भी हैं, उनसे भी हम बात करेंगे, उनसे भी हम पूछेंगे कि क्या माहौल है उत्तर प्रदेश का, जनता इसको किस तरीके से ले रही है। क्या नाम क्या है आपका?
शैलेंद्र रावत।
पढ़ते हैं आप?
जी जी। इंटर कंप्लीट करा इसी बार।
इंटर। तो जिस प्रकार से आप एक छात्र हैं और छात्रों को जो है देश का भविष्य माना जाता है, पिछले कुछ समय से उत्तर प्रदेश की जो राजनीतिक गतिविधियां हैं आप उससे रूबरू होंगे। जिस तरीके से असद का एनकाउंटर हुआ, उसके बाद अगले ही दिन जो है अतीक और अशरफ की हत्या कर दी गई।
जी जी। जी।
सरकार एक तरफ कहती है कि लॉ एंड ऑर्डर बहुत बढ़िया है, माफिया मुक्त, भय मुक्त, अपराध मुक्त वातावरण है, लेकिन जिस तरीके से सुरक्षाकर्मियों के बीच अतीक और अशरफ की हत्या हो गई, क्या कुछ कहना है इसमें?
जी। सर ये देखने में तो बहुत अच्छा लग रहा है, लेकिन ये अगर देखा जाए तो ये एक तरीके से गलत है, क्योंकि अगर अभी जनता को अच्छा लग रहा है कि भाई आतंकवादी मारा गया, गुंडा मारा गया, लेकिन इससे जो है एक प्रकार से पुलिस को एक पावर मतलब एक वो मिल जाएगी, सोच मिल जाएगी, ताकत मिल जाएगी कि वो कभी किसी निर्दोष को भी इस तरह इनकाउंटर में मारवा सकती है। क्योंकि भाई इतना बड़ा भारत है, अलग अलग लोग पैसे बिक रहे हैं आज, तो ऐसा आगे चल के भविष्य में ये हमारा संविधान कहता है कि सौ पापियों को अगर सज़ा ना मिले वो ठीक है, लेकिन एक निर्दोष बचना चाहिए। और इस तरह इनकाउंटर में आप जो सौ मतलब किसी को भी मारा जा सकता है, इसमें कोई गारंटी नहीं कि सही मारा जा रहा है गलत मारा जा रहा है, ये सब बात हो सकती है।
तो अतीक और अशरफ की जिस तरीके से सुरक्षाकर्मियों के बीच हत्या हुई, उसके बाद सुरक्षाकर्मियों को सत्रह सुरक्षाकर्मियों को जो सस्पेंड कर दिया गया। एक तरफ आ, सरकार ये कहती है, पीठ थपथपाती है लॉ एंड ऑर्डर की बात पे, सुरक्षाकर्मियों के रहते हुए हत्या हो जा रही है। और वही विपक्षी पार्टी का कहना है कि भारतीय जनता पार्टी जो है वो मजहब के नाम पे राजनीति करती है, इनकाउंटर के नाम पे राजनीति करती है। सुरक्षाकर्मियों के बीच इस तरीके की अगर वारदात हो रही है तो लॉ एंड ऑर्डर जो है उत्तर प्रदेश में काफ़ी बदहाल है। क्या सोचते हैं कि उत्तर प्रदेश में कानून व्यवस्था कैसी है?
जी बिल्कुल, कानून व्यवस्था तो सही है, लेकिन जो इनकाउंटर जिस प्रकार से हुआ देखने को मिल रहा है, वो बता रहे हैं मीडिया कर्मी जो है बन कर आए थे तीन शूटर, तो इसमें पुलिस के ऊपर सवाल खड़ा होता है।
नहीं, उसे उसे इनकाउंटर नहीं, उसे मर्डर कहेंगे।
जी मर्डर, तो उस पर जो है पुलिस प्रशासन पर सवाल खड़ा होता है कि भाई कोई व्यक्ति अगर अपने जेब या अपने पर कोई भी असला रखता है तो पुलिस को इतनी सतर्कता रखनी चाहिए कि वो तुरंत जान सके अगला आदमी किस मकसद से आया है। बिल्कुल यहाँ पर पुलिस के ऊपर बिल्कुल सवाल उठते हैं और मैं ये बिल्कुल नहीं मानता हूँ कि ये इसमें जो है ये सही है। उसको कानूनी प्रक्रिया सज़ा मिलनी चाहिए थी, उसको फांसी होना चाहिए था, उम्र कैद होना चाहिए, वो बिल्कुल समर्थन है। वो पापी था मैं मानता हूँ, लेकिन ये गलत तरीके से मारा जा रहा है, इससे जो है आगे चल के गलत जो है संदेश जाएगा।
उत्तर प्रदेश की सरकार के छः साल अपने हो, पूरे हो चुके हैं, दूसरा कार्यकाल है ये, और लगातार योगी आदित्यनाथ की सरकार जो है वो जीरो टॉलरेंस की नीति पे काम कर रही है। सरकार लगातार ये दावा करती है, बड़े-बड़े जो मंत्री हैं सरकार के वो दावा करते हैं। तो उत्तर प्रदेश सरकार की जो कार्रवाई है कानून व्यवस्था को लेकर, लॉ एंड ऑर्डर को लेकर, उस पर लखनऊ की जनता की क्या राय है?
उस पर तो पहले से अब सही है, क्योंकि पहले कुछ लोग मतलब आदमी गुंडागर्दी दिखाते थे, अब गुंडागर्दी जनता नहीं दिखा रही, पुलिस दिखा रही है।
सही मायने में अगर योगी जी के अंडर में अगर देखा जाए तो आज पुलिस गुंडागर्दी कर रही है। अब आदमी नहीं गुंडागर्दी, क्योंकि सभी जानते हैं अगर जरा सा भी गुंडागर्दी दिखाई गई तो पुलिस तुरंत एक्शन लेगी, लेकिन अब उसके आड़ में आकर कुछ पुलिस प्रशासन भी अपना जो है गलत तरीके से काम कर रही है।
तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि इन भाई ने साफ तौर पर कहा है कि अतीक और अशरफ जैसे अपराधियों का हश्र तो ऐसा होना चाहिए था, लेकिन जिस तरीके से ये हुआ वो गलत है। तकरीबन डेढ़ दर्जन से ज़्यादा सुरक्षाकर्मी मौके पे मौजूद थे और तीन हमलावर आते हैं और बेहद नज़दीकी से दोनों को शूट कर देते हैं और दोनों की मौके पे ही मौत हो जाती है। ऐसे में तमाम जो है सवाल उठते हैं कि किस प्रकार की सुरक्षा व्यवस्था की गई है, क्योंकि हाई प्रोफाइल मामला है, हाई प्रोफाइल अपराधी हैं। साबरमती से प्रयागराज आते समय तमाम सुरक्षा व्यवस्था की गई थी, तमाम तरीके की चीज़ें थी और पूरी सुरक्षा व्यवस्था के साथ उनको कोर्ट में भी पेश किया जाता था, लेकिन किस प्रकार से चूक हुई ये सोचने का विषय है, उत्तर प्रदेश सरकार के लिए सोचने का विषय है, क्योंकि विपक्ष लगातार जो है अपनी राजनीति इस मुद्दे पर कर रहा है। जिस लॉ एंड ऑर्डर की बात भारतीय जनता पार्टी की सरकार करती थी, अपनी पीठ थपथपाते हुए थकती नहीं थी, आज उसी लॉ एंड ऑर्डर को लेकर उत्तर प्रदेश की सरकार कहीं ना कहीं कटघरे में खड़ी होती भी दिख रही है और कोई भी विपक्षी राजनीतिक पार्टी जो है इस मुद्दे को, इस मौके को भुनाने की कोई भी कसर नहीं छोड़ रही है। अतीक अहमद और अशरफ के मर्डर के बाद प्राइम टीवी की टीम जो है लखनऊ की जनता के बीच पहुंची है। लखनऊ की जनता से जानना चाह रही है कि इस मुद्दे पे उनका क्या रुख है, क्या विचार है। लखनऊ की जनता बड़े बेबाकी से अपने अंदाज में, अपने शब्दों में बयां कर रही है कि इससे क्या कुछ चीज़ें निकल के सामने आती है। क्या नाम है आपका?
देवकी
चाचा ये बताइए, जिस तरीके से अतीक और अशरफ की कल हत्या कर दी गई, सही हुआ गलत हुआ?
हाँ। ये सही हुआ है। सही हुआ, घर के दो लोग तो गिरफ्तार हो गए, अभी तीन लोग बाकी हैं।
इसके पहले अतीक के बेटे असद का एनकाउंटर हो गया, उस एनकाउंटर पर भी कई सवाल उठाए थे।
अतीक का तो एनकाउंटर कर दिया था उनके भाइयों के ऊपर, उनकी औरतों के ऊपर, सब पे कब्जा कर किया गवर्नमेंट ने बाद में जा कर के। ये का, काम जो है, और आजकल जितने भी विधायक हुए हैं, जब तक उनके बाद आठ दस मर्डर का केस ना हो तब तक वो विधायक नहीं बनेंगे। आजकल ये पोजीशन है। विधायक होने के लिए कम से कम जितनी गलत लाइनें हैं प्रपोज नहीं करना चाहिए गवर्नमेंट को। कोई गिराकट्टी कर रहा है, कोई दस बदमाश पाले हुए हैं, कोई कुछ किए, वही मंत्री बनते हैं, वही सब कुछ बनते हैं।
नहीं, कई विधायकों की जो है विधायिका जो है वो रद्द कर दी गई है। अगर किसी मामले में उनको दो साल से अधिक की सज़ा होती है तो उनकी विधायी विधायिका भी रद्द हो गई है। अगर बात की जाए तो कांग्रेस के जो सांसद राहुल गांधी है, उनकी उनकी भी सांसदी रद्द हो गई है।
नहीं, कोई भी पार्टी हो, वो किसी भी पार्टी का हो, इनको तो इलेक्शन में खड़ा होने दे, देना नहीं चाहिए।
इसके बावजूद अतीक अहमद जो है, जिसका काफ़ी खौफ था, लगभग चार दस से ज़्यादा खौफ था, वो सांसद भी रहा, वो विधायक भी रहा और ऐसी जगह से सांसद रहा जहां देश के पर, पहले प्रधानमंत्री चुन के आए थे।
हाँ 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 हाँ। आज आज आजमगढ़ साइड से था वो अतीक अहमद, वो ठीक थोड़ो था, मगर उन्हीं के भाई लोगों को।
तो जो भी हुआ उसके साथ ठीक हुआ।
हाँ वो सब ठीक हुआ।
तो लेकिन विपक्षी पार्टियां जो हैं, अखिलेश यादव से लेके मायावती, सबने ये आधिकारिक बयान देते हुए कहा है कि उत्तर प्रदेश अब एनकाउंटर प्रदेश हो रहा है, यहाँ अपराधी भी सुरक्षित नहीं है, यहाँ जनता भी सुरक्षित नहीं है, कानून व्यवस्था का माहौल उड़ाया जा रहा है।
नहीं तो सही है, जो कब ये तो इलेक्शन आ रहा है इसलिए मंत्री लोग सब अपनी अपनी बयान दे रहे हैं, क्या सही है क्या झूठ है इसको नहीं कह सकते।
अच्छा, योगी सरकार में कानून व्यवस्था कैसी है?
योगी सरकार भी वैसे ही है। हमारे लिए जब से आए हैं दो दसवां साल है, कोई सही काम किया हो।
तो ये बताइए, जिस तरीके से सरकार लगातार वादे करती है, दावे करती है, कानून कानून व्यवस्था बढ़िया है, तो क्या कुछ कहना है कि इस प्रकार के जो एनकाउंटर पे सवाल उठ रहे हैं, सवाल उठने चाहिए एनकाउंटर एनकाउंटर पे?
वादे करते वादे नहीं, इनकाउंटर का सवाल उठना ही चाहिए। ये सब गलत हो रहे हैं सब। योगी सरकार आए वो भी अपने राग अलाप रहे हैं चारों तरफ, कोई सही नहीं है मंत्री।
धन्यवाद। इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि लखनऊ की जनता बड़े बेबाकी से इस मुद्दे पे अपनी बात रख रही है और साफ तौर पे कह रही है। कुछ लोगों का कहना है कि जो अतीक और अशरफ के साथ हुआ वो अगर देखा जाए जो पब्लिक सेंटिमेंट है वो सरकार की तरफ देखी जा सकती है, पर जो पब्लिक सेंटिमेंट है वो कहता है कि अतीक और अशरफ के साथ जो हुआ वो सही हुआ, क्योंकि कई लोगों को उसने इसी के अंजाम उतारा था, कई लोगों को शोषण किया था और कई लोगों की हत्याएं कराई थी। बात की जाए तो कल से सोशल मीडिया पे पब्लिक सेंटिमेंट जो है वो कहीं ना कहीं इस प्रकार के देखे जा सकते हैं और कई बार देखा गया है ऐसे जगहों पे, कई जगहों पे आतिशबाजियाँ भी हुई हैं और कुछ नेताओं के भी ऐसे बयान आए हैं, कुछ लोगों के भी ऐसे बयान आ रहे हैं आ रहे हैं जिस तरीके से ऐसा लग रहा है कि भारतीय जनता पार्टी इस चीज़ की ओनरशिप ले रही है। अगर बात की जाए सोशल मीडिया की तो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जो है ट्विटर से लेके तमाम सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जो है वो पब्लिक सेंटिमेंट से पटा हुआ है। हर कोई जो है अतीक, अशरफ और असद के मुद्दे पर खुल के विचार रख रहा है और कह रहा है कि जो भी हुआ इन अपराधियों के साथ सही हुआ। लखनऊ से विजय के साथ मैं विवेक शाही, प्राइम टीवी।
कुछ भाव।